आज पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा आशलेशा नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी बुद्ध देव हैं आज के जन में जातक सुन्दर, बुद्धिमान, परिवर्तन सील आचरण वाले, शिग्र प्रसंद होने वाले हास्मुक और बौधिक छम्ता में आगे होते हैं ऐसे जातक दूसरों की नकल करने वाले कलात्म का विरूचियों वाले साहित, संगीत के प्रेमी और यात्रा प्रिय होते हैं यदि सहयोगी लगने रहा, बुद्ध और चंद्रमा की इस्तित्ति अनकूल रही तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन करक राशी में ही चलते रहेंगे, आज भी चंद्रमा की यूती राहु के साथ बनी रहेगी मगर चंद्रमा का बुद्ध के नक्षत्र में होना राहु के दुस्परभाव को नीयंत्रित करने का काम करता है ऐसे जात्कों के 27 दिन बाद पुना इसी नक्षत्र में गंड मुल्शान्ती करानी चाहिए मेश राजी के जात्कों के याद्म विश्वास और कारे छमता में गृत्धी होगी रचनात्मक प्रयास की गतिविधियां बढ़ेंगी और रुके हुए काम संपन होंगे बुद्ध का सही योग बौधिक छमता के इस्तिमाल में सहायक सिद होगा अपने कारे छेत्र में सामने वाले के मन तब्य को बारीकी से समझ कर निर्णा लेना उचित रहेगा और उसमें आप सफल रहेंगे अपने जीवन अस्तर में सुधाय की प्रक्रिया चालू होगी और बहुत दिनों से सोचे हुए ग्रियस्ति संबंधी कारे पूरे होंगे आज इकलाब सामाने रहेगा विध्यार्थियों के लिए आज का समय अनुकूल होगा सेक्षडिक कारियों में सफलता मिलेगी और पारिवारिक सुक सहार्द में पृद्धी होगी ब्रिश राशिक के जातकों के स्वास संबंधी मामलों में सुधार होता जाएगा और मानसिक बल में पृद्धी होगी उर्जा अस्तर बहा रहेगा चंद्रमा के बुद्ध के नक्षतर में होने से कारेच शेतर में सुधार मिलेगा और ब्यावसाहिक गतिविधियां अनुकूल रहेगी रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे सासन सत्ता का सहीयोग बना रहेगा मगर अपने विभागी अधिकारियों के सहीयोग में कमी संभावित है संतान संबन्धी सुखत समाचार मिल सकता है बिध्यार्थियों के लिए आज का समय अनुकूल है किसी यतिधी के आगमन से मन प्रसंद होगा और पारिवारिक दाईदु की पूर्ती होगी मित्यों दाशिके जातकों के कारियोजनाओं में थोड़ी कमी और मानसिक दबाव संभावित है चंद्रमा के राहू के साथ होने और आज बुद्ध के नक्षत्र में चलने से हर काम के प्रती अनावशक ब्यगरता और जल्दबाजी की प्रवरित्ती बनी रहेगी नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव भी सामने आते रहेंगे सकारात्मक पहल जारी रखें आर्थिक लाव मिलता जाएगा साजेदारी के कामों में ब्यगरता और यल्दबाजी उचित नहीं होगी अध्यान अध्यापन में उचित सहयोग और प्रेरणा मिलती रहेगी सामाजिक मान प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी मगर पारिवारिक संबन्दों पर ध्यान देना होगा और शाम का समय राहत वा सुकून वाला महसूस होगा करक राशी वाले जातकों को धैर और सहयोग मिलता रहेगा अतिरिक तार्थिक लाव संब्भावित है बच्चों के बेवार और प्रतिक्रिया में तनाव हो सकता है सामन्जस बनाए रखें शनी और राहू का प्रतिकूल प्रभाव आपके उपर जारी है बिद्यार्थियों के लिए मेहनत अधिक करनी पड़ेगी सिक्षप्रत योगिता में सफलता संभावित है और स्वास्त संबंदी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए सिंगराशी वाले जातकों का अनावशक भागदोर अंचाही यात्रा और सुक्स अंसाधनों पर खर्चा वाला मिला जुला समय रहेगा मगर मानसिक रूप से अपने आपको अच्छा वा उर्जावान महसूस करेंगे पहले से चले आ रहे नकारात्मक विचार और मानसिक दबाव खत्म होंगे कारी और योजनाव की सार्थ तक पहल जारी रहेगी रुके हुए काम भी चालू हो सकते हैं अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा आर्थिक लाव सामाने रहेगा वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल है सिक्छा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और सफल महसूस करेंगे कन्या राजिके जातिकों के लिए आज का समय कारी वजिनाओं में आर्थिक लाग और उसके व्यवस्तित करने में बीतेगा गाचनात्मा पहल जारी रहेगी चंद्र के बुद्ध के नक्षत्र में होने से कारी वजिनाओं के नए आउसर सामने आएंगे संबंधित मामलों में शाम तक यात्रा संभावित है साजेदारी के प्रस्तावों में मित्र वह सहयोगियों की भूमी का महत्पूर्ण होगी आठिक लाग बना रहेगा मिध्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और स्वात संबन्दी आवशक सावधानी बनाई रखें तूला गाशी वाले जातकों के लिए सुबा से चली आ रही इस्तिती में शाम तक सुधार होगा आर्थिक लाव की अनकूलता में व्रिद्धी होगी और कारी छेतर में चली आ रही दुविधा पूल इस्तिती खत्म होगी कारी योजनाव की रूप रेखा का निर्माड होगा और आर्थिक लाव के नए अवसर सामने आएंगे साजेदारी के कामों में आपके प्रयास साथक होंगे मगर विभागी ये कर्मचारीयों को सावधानी अप्रेक्षित है महतुपून निर्णय में अधिकारी का हस्तर छेफ संभावित है अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और स्वास संबंधि संतुष्टी महसूस होगी ब्रिश्टिक राशी वाले जातकों के लिए शाम तक का समय कामों में रुकावट और दुविः पुनमान सिक्ता के बीच लगा रहेगा मगर साम के बार चंद्रमा के सिंह राशी में आने से कारेच्षितर के विकास के प्रतिकेंद्रित होगा और नई कार्योजनाओं को लागू करने में सहयोग मिलेगा रचनात्मक प्रयास सफल होंगे संबंधित मामलों में प्रतिनिधित करने का मौका मिलेगा और यात्रा संबावित है आखिक लाव सामानी रहेगा संतान संबंधि चिंता में राहत मिलेगी सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संबावित है नीजी संबंध प्रगाड होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा धनूराशी वाले जात्कों को स्वास्त संबंधि सावधानिया रखनी चाहिए आज का दिन अनावसक यात्राओं मामसिक तनाव और भ्रहमात्मत इस्थिती वाला संबावित है मगर दोपहर के बाद कारेच्षत की संतुष्टी बनने लगेगी और सहयोग मिलने लगेगा नई कार्योजनाव के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सासन सत्ता और अधिकारियों का सहयोग शामिल होगा आथिक लाब सामाने रहेगा संबंदित मामलों में यात्रा का योग बना हुआ है धार्मिक भावना बलवती होगी और देव दर्शन के योग बनते हैं विद्यातियों के लिए आज का समय अच्छा है सफलता संबावित है मकर राशी वाले जातकों को कार इच्छत में सुगून मिलेगा और पतिष्ठा में ब्रिध्धी होगी अपने और विभागिये करमचारियों के कामों में गुडवत्ता में ब्रिध्धी होगी अपने कार्व योजनाओं को और बहतर ढंग से प्रस्तुत करने के लिए प्रेरणा और सहयोग मिलता रहेगा साथ है पारिवारिक दायत की पूर्ती में मन लगेगा छोटी यात्रा या प्रवास का योग बना हुआ है अपने खर्चों को नियंसित करने की कोशिश करें आर्थिक लाफ की गती सामानी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और स्वास संबंधि जटिलताओं पर आवस्चक सामधानी बनाए रखें कुम्ब राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन पिछले दिनों की अपेखछा अच्छा रहेगा मान सिक और स्वास संबंधि जटिलताओं में आराम मिलेगा कारे चेदे में निरंतरता बनी रहेगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा रुके हुए कुछ काम संपन्ध हो सकते हैं और साजेदारी लफ लाहधायक रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा वयवाइक प्रस्ताव के लिए आज का दिन अनुकूर है विध्याथियों को मेहनत करनी पड़ेगी मगर भाग्यवर्ष कुछ काम अच्छे होंगे और स्वास संबन्धि आवसक सावधानी बनाए रखे मीन राषिवाले जाज़कों को आज भी सावधान रहना चाहिए बिरोधी पक्ष सक्री रहेंगे किसी मामले में साजिस के शिकार हो सकते हैं आवसक सावधानी बरकरार रखे कार योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी नए प्रस्ताव के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा महत्पूर निरंए भविसे के लिए टाल दें आर्थिक मामलों में सहयोग संभवे संतान संबंधी चिंता बनी रहेगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन दुविधापूर्ण होगा और स्वास संबंधी आवसक साउधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवायद